हेलो स्टुडेंट्स एंड विल्कम बैक्ट वर चैनल सिराज शेग आज डेपरिसियेशन का लेक्षर नमबर पूर है जिसके अंदर हम कवर करेंगे नए मेथटोड वडेशन यानिके डबलूडीवी मेथटोड वडेशन आप तक मैंने टीन वीडियो अफ्लोड किये जिसके अंदर मैंने स्ट्रेट लाइन मेथड यानिके एफ आयम मेथ़र या तो युगान से ओरिजिनल कॉस्ट मेथटोड के संप्रीट के आज हम स्टाट हे नया तैस डबलुडीवी मेतोड या डिमिनिजिंग मेलेंस मेथटोड या немного अल्यां सब्सक्राइब कर दोडरिजंग dl मेंसूंक प्रियन कंपाइब लेक। अरॉंगःब हम्किमाचीछी को ड्र community खिर और फश्थर्ट शौंगोंगास, और रिष थाचिन पूशलाय मोग्वेशना, 1st Jan 2015 became absolute and was sold for $40,000, depreciation was provided annually on 31st of March at a rate of 10% per annum on written down value method, you are required to prepare machinery account for 14-10, 16-16 and 16-17, same question आएगा, but सिर्फ बदलेगा क्या, तो यह method बदलेगा, दोनो depreciation मतलब straight line method या WDV method करो, question same होता है, खाली यह जो line है वो बदल जाएगा, मतलब या तो straight line method बुलेगा या तो फिर WDV method बुलेगा, मैंने तीनों नाम दिया है, नाम कुछ भी आ सकता है diminishing balance method, reducing balance method, या return down value method, यह एक second method हुआ first method मैंने आपको बताया था, straight line method, original cost method या FIM fixed installment method, दोनों method है, दोनों में question सेम होता है, question किदर भी change ने होगा, खाली है जो line है last का method कीन होगा, calculation working सब बैसे ही करना है, फोड़ा सा changes आने वाला है WDV के calculation में, बट concept is same, asset का value कम करना मतलब depreciation ही होता है, clear है, तो start करते हैं, देखते हैं आपने को working क्या करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, जब भी depreciation का sum solve करोगे, तो सबसे पहला क्या जुनना है, फीन चीज़ जुनना है, year end method and rate of depreciation, तो यहाँ पर year end क्या है, तो 31st of mark दिया गया है, कितना percent depreciation है, 10% है, कौन से method में, WDV method में, यहाँ पर WDV, DBM and RBM, WDV return down value, DBM, diminishing balance method and RBM, reducing balance method, यह method ही answer है, WDV, return down value, diminishing balance कम करना, reducing balance कम करना, original cost में आपने देखा था, मतलब जो पहला method था, उसमें मैंने, जब depreciation calculate करता था, हर साल, original cost पे calculate करता था, पहले साल भी जितने में खरीदा था, दूसरे साल में भी उसी जितने में खरीदा, किसरे साल में जितने में खरीदा, original cost पे depreciation होता था, पडिदर WDV, यानि कि delishing balance method यह reducing balance में होगा, बाकी calculation will be the same, से लिए ठीक है, अब year end मिल गया है, तो year end मिलने के बाद क्या करेंगे, calendar prepare करेंगे, साल खतम हो रहा है, mark में, तो कब start होगा, April में, तो April से mark का calendar ऐसे कम से कम 3 साल के लिए तो prepare करना है, तो मैंने 3 साल का calendar, अब year की बाद करेंगे, सबसे पहला purchase में ने किया है, जैन 2015, ध्यान से देखना, December, फिर जैन 2015 है, तो December और जैन में थोड़ा सा फरक आएगा, December में 14 होगा, तो जैन में 15 होगा, तो जैन में 15 होगा, तो जैन में 15 होगा, इसका मतलब जो April आएगा, वो कौन से year आएगा, 14 का आएगा, यहाँ पर एपरिल से December 14, जैन 2015 होगा, बनेगा, फिर उपरिल 15 में चालू होगा और मार्च 16 में खतम होगा, फिर एपरिल 16 में चालू होगा और मार्च 17 में खतम होगा, कैलेंडर का calculation समझ में आगिया, year in the calendar बना, आप प्रोटिंग करना है प्रोटिंग आपने जैसा किया था सेम वैसा ही होने वाला है समर्स मैनुफाक्टिरिंग कंपनी लिमिटेड और अरंगाबाद पर्जेज न्यू मशीन 4 रुपीज 45,000 और 1st of Jan 2015 चलिए 1st Jan को मार्क कर दिया मैंने पर्चेस किया है 45,000 का उसी दिन मैंने 5,000 का खर्चा भी किया है तो इसमें 5,000 का खर्चा एड़ कर दा हो तो मशीन मुझे पढ़ा है 50,000 रुपे में अब वाबस यहां पर स्पेसिफाई नहीं किया कि एक मशीन दो मशीन कितना मशीन पचास हदर का मशीन पचेस किया आगे देखते हैं इंद सीम यह फर्स जुलाइ दोसीं यह मैं दो दोजार फंदरा में हमने फर्स जुलाइ दोजार पंदरा गो तो यह आपके सेकेंड यह की कैल्कुलेशन में आ जाएगा क्या थी है पर्चेस कितने का पर्चेस किया 25,000 क आगे दिया है 1st July 2016 को तो 1st July 2016 को नेक्स यहर में आ जाएगा अधा हमने क्या किया है सेल किया है 40,000 रुपए में और जब भी सेल करोगे तो original cost और कॉल से तारी को खरीदा वो लिखना जरूरी है तो इसका original cost सब 50,000 और यह कब खरीदा गया था 1st Jan 2015 को तो हमने 1st Jan 2015 को पचा समझ में और कुछ है क्या नहीं सच अब year end पर depreciation आने वाला तो year end पर depreciation, year end पर depreciation, year end पर depreciation, working पहला straight line में भी ऐसा ही था, WDU में भी वैसा है, कुछ भी change नहीं होगा, clear है यहां तक चलिए ठीक है, अब यहीं working को फिर से में continue करता हूँ, यहां पर same copy paste कर दिया आपको, सब्सक्राइब नहीं है, second year से थोड़ा सब changes आने वाला है, क्या सब्सक्राइब, अब यहां पर working में कैसे हो, पहले साल में जड़ा देखते है, कितना machine खरीदा है, सर एक ही machine कर रहा है, पचास बदार का चलिए, दूसरे साल में एक machine कर जाओ, तीसरे साल में बेटा है, in short, मेरे पास तीन साल में total कितने machine है, दो machine में है, समझ मैं, यहां पर working में first year, second year, m1, m2 और total, working दिखा, थोड़ा मैंने change किया, यहां पर year, m1, m2 and total दिखा हुआ है, अब पहले साल में जादा हूँ, तो पहले साल में original cost machine 1 का पचास बदार, machine 2 मेरे पहले साल में हाई नहीं मेर पास, second year में वो आने वाला, first year में है क्या, नहीं तो मैंने उदर dash कर दिया, अब depreciation चार्ज करना है, concept method से, WDV method, diminishing balance method या RGM को minus करना है, इसके पहले के method आप माइनस नहीं कर रहे थे, यहां पे आपको minus करना है, clear हुआ गया, तो यहां पे आएंगे, minus करेंगे, depreciation कितना percent, 10 तो यहां पे आजाएंगे, 10 percent calculate करेंगे, 50,000 के उपर 10 percent calculate करना, तो सर्फ 50,000 पे 10 percent calculate करना तो आपने तो बता दिया है, मैंने ठीक है, 50,000 का 10 percent, 5,000 आएगा, साल भर का, आदे साल के लिए 5,000 और उसके आदे साल के लिए 1,250, working आपके सामने, F5 वाले calculator पे calculate करेंगे, आपको तो मेनी जाएगा, ठीक है, अब सवाल ही जो 50,000 का मैंने मशीन खरीदा था, वो कब खरीदा था, 1st jan को, तो 1st jan से jan पूरा महिना, feb कूरा महिना, मार्स कूरा महिना, मदब 3 महिना यूज किया है, तो 3 महिने का depreciation कितना है, बेजिगोड, 1,250, तो इस पे depreciation आएगा, 1,250, second माइनस करते जाना है, तो अपने को मिलेगा, WDV next year में, पहले साल में हमने इतना यूज के, अब जो WDV आया है, वो next year का आएगा, तो 50 में 1250 माइनस करोगे, यहाँ पर यह माइनस कर दोना है, कितना आ रहा है, 48,70, इधर तो कुछ भी नहीं है, आपके साथ, समझ में आया चलिए, डेप्रिसेशन काल्कुलेटर करेंगे 10%, छोड़ा सा काल्कुलेशन होगा, 11 संदर्ट डिफिकल्ट पड़ेगा, बट 13, quite simple, काल्कुलेटर यूज तो आपको आजाएगा, 10% डेप्रिसेशन काल्कुलेटर करना है, 48,750, ध्यान से, 10% एक जीरो कम होगा, 4,875, 75 मतल तक 6 मंत के लिए उसका आधा कर देंगे, तो इसका आधा, अभी जरुवत तुफान इबट अगर आपको करना होता, तो 4,875 का आधा जाएगा, दूसरा है 25,000, 25,000 का 10% निकालेंगे, 2,506 महिने के लिए 1,250, और 3 महिने के लिए उसका भी आधा 650, अब सवाल है कि ये जो 850 मिखा के रहता है, 845 मीख के रहता है, 25,000 का कब खरीदा, चरह आपने 1st July वो खरीदा है, July, August, September, October, November, December, Jan, February, March, 9 महिना आपने इसे यूज़ किया, तो इस पे 9 मंग का डेपरिसेशन कितना आएगा, 1250, प्लच 625, 6 प्लस 3, 9 होता है, तो यहाँ पे डेपरिसेशन पुरा इसना हो गया, तो 4875 प्लस 1875 is equal to 6750, समझ में, अब WDV आएगा, यह कौनसी यह में काम आने होना, 3rd year में काम आने होना, तो 4875 में 4875 माइनस किया, 43 875, 25,000 में 1875 माइनस किया, 23 125, समझ में आ गया, क्या, और कुछ है कि 3rd year में, सर अभी सेल किया है, कब सेल किया है, जड़ा सर हमने सेल किया है, 1st July को, मतलब 3 मन्स यूज करने के बाद बेचा है, 25,000 माइनस को बेचा है, कि नहीं इसे, आपने फूरा साल आपने यूज किया, ठीक है, depreciation करेंगे, 4, 3, 8, 7, 5 पे 10%, कितने मन्स के लिए चीए, तो ज़रा ध्यान देना, April, May, June, 1st July को बेचा है, मतलब सिर्फ 3 महीने के लिए चाहिए, तो 3 महीने के लिए calculation आपके सामने दिखा है, 4, 3, 8, 7, 5 का 10% निकालोगे, तो एक डिजिट कम करना है, एक डिजिट में 0 कम करता था, तो इसलिए इंपर्ट अब यहां पे 0 नहीं, यहां पे 5 है, तो इसका 10% आएगा, 4, 3, 8, 7, 5 आएगा, पूरे साल के लिए, आधे साल के लिए कितना, तो मैंने round off कर दिया, 4, 3, 8, 8 किया है, 4000 का आधा 2000, 300 का 1500, तो 2150, 88 का 44, तो एक सो पचास में 44 आड़ करेंगे, तो कितना हो जाएगा, very good, 2, 1, 9, 4, यह 6 महीने चलिए, अब 2, 1, 9, 4 का भी आधा करना है, तो 2000 का आधा 1000, 100 का 90 का 45 और 4 का 2, तो 45 प्लस 2, 47 हो गया, और 50 उडर थाए, 47 को 97 हो जाएगा, तो यहाँ पर 1097, 3 मंग, समझ में आया है क्या, जिनको नहीं समझा, एक बार calculate करके देखना, मेरे इसाब से, यह 11 के लिए working है, 13 के लिए calculator allowed है, you can use, ओके, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, next है 2350 2350 पूरे साल यूचिया, एक 0 कम कर देंगे, तो point में answer आजाएगा 2312.5, round up कर देता हो, उसे 2313 कर देगा, तो यहाँ पर मैंने 1st year में 1097 और इसे S mark किया, क्यों, इसे बेचा है, और 2313 इसे तो बेचा नहीं है, तो total depreciation याद कुरू मैंने क्या बढ़ता है, sales वाला depreciation कभी total में आता, नहीं है, तो यहाँ पर total में कितना आएगा 2313 आएगा, अब 3 year के बाद 4 year में, 4 year जाना नहीं है, तो 4 year के पहले अपने एक जो machine बेचा, उसे बेच के खतम करते, तो 43,875 में अगर 1097 तीन महीने का depreciation माइनस करता हो, तो WDV यानि कि आज का भाव मिल जाएगा, औ जिस तारिक को बेचने वाले हो, 3 month के बाद, और जो दूसरा दीखना है, 20,812 यह साल भर यूज करने के बाद का बाद, लेकिन अब मैंने इसे बेच दिया था, 3 महने के बाद, 42 का सामान है, 40 में आपने इसे बेचा है, मतलब आपका profit हुआ कि loss हुआ, कितना loss हुआ, तो 2778 का आपको क्या हुआ है, loss है, समझ में आ गया यहां तर, यह आपने दो working को साथ में किया, अगर आपको याद होगा तो उसमें हम तो क्या करने है, पर calculation of profit and loss, यहां पर ऐसा कुछ भी ने, इसी के इंदर calculation of profit and loss भी होई जागता है, clear हो गया, यह आपका working हुआ, second, आ जाते है third working के तरफ देख सकते, मैंने यहां पर already copy based कर दिया है, यह जो calculation आपको देख रहा है, यह अब भी जो हमने किया, वो उपर calendar बन गया, नीचे मैंने आपको ledger बना के देख दिया है, ठीके, start करेंगे year wise, पहले साल में एक जैन को हमने purchase किया था, फिर depreciation और कुछ भी नहीं है purchase में 45 का तामान था, 5000 उसका fixation का payment किया, 5000 का machine बज़ा, machine खरी तो machine आने वला है, तो two cash bank कितना 45,000 का सर्चा किया 5000 का 5000 और कुछ हुआ है कि ने, sir depreciation, depreciation का मतलब asset का value कम करना है, तो first year का total depreciation कितना है, 1250 तो by depreciation 125, अब कर ले से हैं total, debit side का total 50,000, same total लिखना है, उसमें से 1250 माइ 2750, either plus point यह है, जो आपने working बना है, उसमें सारे amount भी सिफ कॉपी करना है, first year में आपके आख 4750 का देखो, balance भी दीखरा है, second year में हमने 25,000 का machine purchase किया था, उसके फिर depreciation वगेरा दिया है, तो आ जाते है second year में, हमने purchase किया, तो फिर machine आने वाला है, two cash और bank कितने का, 25,000 रुप अब आ जाते हैं, total करेंगे, तो debit side का total जादा है, उसमें से credit side के total का minus करेंगे, 67,000 तुमोलेंगे जर कैसे, तो 43,875 में, plus 23,125 करो, दोनों को plus करके देखो, आपको 67,000 तो आयागा, यह third year का balance, अब यह same, इधर copy paste हो जाएगा, two balance brought down, 67,000, third year में आएंगे, तो third year में sale किया है sale किया है, तो 3 चीज़ इतना है, by cash bank, by profit and loss, by depreciation, by cash bank मनलब कितने में बेचा, by profit and loss, profit हुआ या loss हुआ, यहाँ पे तो loss हुआ, by depreciation, S, S वाला कितना है, तो by cash bank, by depreciation, by profit and loss, 40,000 में बेचा, S वाला depreciation है, 1097, और यहाँ पे मुझे loss हुआ है, 277 हुआ, clear, और कुछ है, the depreciation, तो by depreciation, कितना है, total, 2313, अब total करेंगे, debit side के total जादा है, 67,000 में से, यह minus करेंगे, तो balance आएगा, 20812, आपको वास, last year में, जो उतना ही balance बचा, आप में जो closing किया, आप में जो closing किया, तो यह तो चला गया, एक ही बल गया, उसका balance दे हो, अपने को balance आने का, clear हुआ, तो इस त पहोँ आने का, कमें जो एक हम जो disponू का, जो गया, प्रहं प्रादा का, को जो और बाल का, की बल एक हम करेंगा, तो किया जो